नमस्कार, hamari rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ butter paneer ki recipe share करूंगी, जिसे मैंने बिना अनियन और garlic के बनाया है। यह फेस्टिवल के महीने के लिए या फिर जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं उनके लिए ख़ास है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस जलाएंगे और उस पर एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। फिर उसमें डाल देंगे एक कप पानी। पानी में उबाल आने देते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे चार मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर जब हल्का सॉफ्ट होने लगे तो उसमें डालेंगे हाफ इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च, एक टुकड़ा दालचीनी का, तीन चार छोटी इलायची, चार पाँच लौंग, एक बड़ी इलायची, दस बारह काजू। इसे मिक्स करके इसी में डाल देंगे हाफ चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा बटर, हाफ चम्मच नमक, थोड़ा नमक हम बाद में भी ऐड करेंगे, एक तेज़पत्ता। इन सबको हम आठ से दस मिनट तक कवर करके पकने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम मसालों को तैयार कर लेते हैं। एक बाउल में लेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर और इसी मसाले में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच दही। यह फ्रेश दही है, खट्टे दही का यूज़ नहीं करना है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक पेस्ट की तरह यह बन जाएगा। अब वापस गैस की तरफ चलते हैं। कवर हटा के जब हम देखते हैं तो टमाटर जो है अच्छे से पक चुका है और सारे मसालों का फ्लेवर भी इस टमाटर में आ गया है। इसे मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पर दस मिनट तक पकाया है। अब हम इससे गरम मसालों को निकाल लेते हैं। सारा तेज़पत्ता और गरम मसाला हम इससे बाहर कर लेंगे। सिर्फ काजू और टमाटर को ग्राइंडर में डालकर इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। एकदम फाइन पेस्ट बनके तैयार हो गया है। अब हम वापस गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे और गर्म होने पर उसमें डाल देंगे एक चम्मच बटर। बटर मेल्ट होने पर उसमें डालेंगे वन फोर चम्मच कसी हुई अदरक, एक हरी मिर्च दो टुकड़ों में मैंने तोड़ के डाला है। इसे थोड़ा फ्राई करते हैं। फिर हम इसमें डाल देंगे दही और मसाले का पेस्ट, जिसे मैंने कुछ देर पहले बना के रखा था। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इस दही मसाले का butter paneer में। इसे हम चार से पाँच मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अच्छे से फ्राई हो गया। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर और काजू का पेस्ट। इसी पेस्ट में मैंने एक कप पानी डाल के मिला दिया था। जब इसमें उबाल आने लगे तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे आठ से दस मिनट तक पकाएँगे। फिर हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच चीनी और स्वाद के अनुसार नमक। ध्यान रखना है कि थोड़ा नमक मैंने पहले भी डाला था। अब हम इसमें डाल देंगे पनीर के टुकड़े। आप चाहे तो यहाँ पनीर को थोड़ा फ्राई करके भी डाल सकती हैं। मैंने इसे फ्राई नहीं किया है। पनीर डालकर हम इसे दो मिनट तक और पकाएँगे। यदि आपको इससे ज़्यादा थिक ग्रेवी चाहिए तो फुल फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक पका लीजिए। हमारा butter paneer बनके तैयार है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और गर्मा गर्म ही इसे रोटी, नान या पराठे के साथ सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।